love jihad का शिकार बनी इंजीनियर लड़की, धर्म परिवर्तन को किया मजबूर, फिर बनाया निकाह का दबाव। नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV uttar pradesh की स्पेशल स्टोरी और मैं हूं आपके साथ रोहित कुमार। लव जिहाद एक ऐसा शब्द जो अक्सर चर्चाओं में रहता है। चर्चा में रहने के कई कारण हैं। किसी एक कारण की बात करें तो सबसे आम वो कट्टरपंथी सोच है जो धर्म परिवर्तन के कार्य को सर्वोपरि मानते हैं और इसके लिए किसी भी हद तक गुजर जाते हैं, या यूं कहें कि किसी भी घिनौनी हरकत को अंजाम देने को तैयार रहते हैं। मौजूदा दौर में अगर लव जिहाद के मामले देखें तो ये दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं। हर दिन कोई ना कोई हिंदू लड़की इसका शिकार बनती रहती है। ऐसे में एक और लव जिहाद का मामला Maharashtra से सामने आ रहा है, जहां एक पढ़ी लिखी इंजीनियर लड़की इसका शिकार बनी है। पूरी घटना Maharashtra के Chhatrapati Sambhaji Nagar की है, जहां एक मुस्लिम कॉन्ट्रैक्टर ने अपने परिवार वालों के साथ मिलकर एक हिंदू इंजीनियर लड़की का जबरन धर्म परिवर्तन कराया और फिर निकाह कर लिया। दर्ज बयानों के अनुसार महिला के साथ मारपीट भी की गई, जिसके बाद घटना पर संज्ञान लेते हुए पुलिस वालों ने परिवार वालों के खिलाफ FIR दर्ज कर ली। इस मामले में पुलिस ने ताहिर पठान, तैयब शब्बीर पठान और आयशा बहेर पठान के खिलाफ मामला दर्ज किया है। आरोप है कि ताहिर पठान ने अपनी पहचान छिपाकर और खुद को अविवाहित बताकर हिंदू इंजीनियर लड़की को प्रेम जाल में फंसाया और 11 फरवरी 2024 को उसे इस्लाम में कन्वर्ट कर दिया। ये लोग उस पर नमाज पढ़ने, बुर्का पहनने और जबरन निकाह करवाने में शामिल थे। इस मामले की FIR सिटी चौकी पुलिस स्टेशन में दर्ज की गई है और पुलिस मामले की जांच कर रही है। बता दें कि इसी इलाके में कुछ दिन पहले भी दो नाबालिग लड़कियों का जबरन धर्म परिवर्तन कर निकाह कराने की बात सामने आई थी। बता दें कि हालिया दिनों का ये कोई पहला मामला नहीं है। Maharashtra के साथ साथ Tripura से भी लव जिहाद का मामला सामने आया था, जहां एक नाबालिग हिंदू लड़की को मोहम्मद मुस्तफा ने ज्योत्सना खातून के साथ मिलकर एक लड़की को घर छोड़ने के बहाने किडनैप कर लिया और असम लेकर चले गए। पुलिस ने इस मामले में भी तीन को गिरफ्तार किया है और नाबालिग लड़की को मुक्त कराया है। दोनों ही घटनाओं में मुस्लिम महिलाओं का हाथ सामने आया है। Maharashtra में ताहिर पठान, तैयब सबीर पठान और आयशा बहेर पठान के खिलाफ FIR दर्ज की गई है, तो वहीं Tripura मामले में मोहम्मद मुस्तफा और उसकी मदद करने वाली पार्था नाग के साथ ही ज्योत्सना खातून को गिरफ्तार किया गया है। Tripura के सेफिजाल जिले में स्थित विशालगढ़ पुलिस थाना इलाके से 15 अप्रैल को एक नाबालिग लड़की का स्कूल से घर लौटते समय अपहरण कर लिया गया था। इस मामले में ज्योत्सना खातून नाम की महिला ने नाबालिग को गाड़ी में ये कहकर बिठाया कि वो लोग उसे घर छोड़ देंगे। इसके बाद मोहम्मद मुस्तफा गाड़ी को लेकर असम भाग गया। पुलिस ने उसे ही मास्टरमाइंड बताया है।
लड़की की तलाश में लगी पुलिस ने अगले ही दिन असम के सिलचर के एक होटल से उसे बरामद कर लिया और आरोपितों को भी गिरफ्तार कर लिया। इस मामले में मुस्तफा के साथी पार्था दास को भी पुलिस ने गिरफ्तार किया है। यह सिलसिला बस Maharashtra और Tripura तक ही सीमित नहीं है। बता दें कि देश में ऐसे मामलों की कमी नहीं है। यूपी भी इससे अछूता नहीं है। हिंदू लड़कियों को अपने प्यार के जाल में फंसाकर धर्म परिवर्तन के मामले अक्सर देखने को मिलते हैं। इसी के विरोध में हिंदू संगठन लव जिहाद के खिलाफ लगातार मुखर रहते हैं। विवेक अग्निहोत्री की फिल्म द कश्मीर फाइल्स की रिलीज के बाद तो इस मुद्दे पर नए सिरे से बहस छिड़ गई थी। इसके बावजूद इस तरह के मामले रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। बीते साल नवंबर के महीने में एक ऐसा ही मामला दिल्ली से सटे गाजियाबाद से सामने आया था, लेकिन लव जिहाद और धर्मांतरण से जुड़ा ये केस दूसरों से बहुत अलग था। इस मामले में हैरानी की बात यह थी कि पीड़ित महिला को शादी के आठ साल बाद पता चला कि उसका पति हिंदू नहीं है। राज खुल जाने के बाद आरोपी पति उस पर धर्मांतरण का दबाव बनाने लगा। महिला के दो बच्चे हैं, इसके बावजूद उसने धर्म परिवर्तन से साफ इनकार कर दिया। ससुराल वालों ने ज्यादा दबाव बनाया तो वो घर छोड़कर दूसरी जगह रहने लगी, लेकिन पति अपनी मां और भाई के साथ वहां भी आ धमका। उसके बाद मारपीट की गई। इसके बाद महिला ने लोकल थाने में शिकायत दर्ज करा दी। सूचना मिलते ही पुलिस सक्रिय हो गई। आरोपी पति को अगले दिन ही गिरफ्तार कर लिया गया। ये मामला गाजियाबाद के थाना शालीमार गार्डन इलाके का है। आरोपी पति रिंकी उर्फ नावेद दिल्ली के वजीराबाद का रहने वाला है। पीड़ित महिला का नाम अर्चना है। दोनों ने साल 2015 में शादी की थी। इसके बाद आठ साल तक साथ रहे। इस दौरान दो बच्चे भी हुए। अर्चना के मुताबिक आरोपी ने उसकी मुलाकात शादी के कुछ महीने पहले ही हुई थी। उसने अपना नाम रिकी बताया था। दोनों के बीच प्यार हो गया तो परिजनों की सहमति पर उसने उसके साथ शादी कर ली। इसके बाद दोनों दिल्ली के वजीराबाद में ही साथ रहने लगे। इस बीच पांच साल के अंदर उनके दो बच्चे हुए। इसी बीच अर्चना को जब अपने पति का राज पता चला तो वो सन्न रह गई। रिकी मुस्लिम है, उसका असली नाम नावेद है। उसने शुरू में इसका विरोध किया, लेकिन बच्चों की वजह से वो चुप रही। इसका फायदा उठाकर नावेद उस पर धर्म परिवर्तन का दबाव बनाने लगा। कई बार घर मौलवी को लाकर धर्म बदलवाने की कोशिश की, लेकिन उसने इसका विरोध किया। इसके बाद उसके ससुराल वाले उसे परेशान करने लगे। उसकी सास गुलनाज और जेठ जावेद इसमें नावेद का साथ देते थे। आखिरकार परेशान होकर अर्चना अपने बच्चे को लेकर गाजियाबाद के शालीमार गार्डन के छाबड़ा कॉलोनी चली गई। वहां अपने रिश्तेदारों के बीच रहने लगी, लेकिन नावेद उसे परेशान करने वहां भी पहुंच जाता। उन्नीस नवंबर को वो कुछ लोगों के साथ आया और पत्नी के साथ जमकर मारपीट की, जिसके पीड़ित ने शालीमार गार्डन थाने में पति और ससुराल वालों के खिलाफ शिकायत दर्ज करा दी। पुलिस ने आरोपी के खिलाफ दहेज प्रतिषेध अधिनियम और धर्म परिवर्तन प्रतिषेध अधिनियम के तहत केस दर्ज किया। आरोपी के भाई ने भी हिंदू लड़की के साथ शादी की थी। बता दें कि गाजियाबाद में लव जिहाद और धर्म परिवर्तन के मामले लगातार सामने आ रहे हैं। यहाँ इस मामले में कई रैकेट काम कर रहे हैं। इसी साल जुलाई की बात है, पुलिस ने एक बड़े रैकेट का पर्दाफाश किया था जो लोगों के धर्म परिवर्तन कराने का काम करता था। वो लोग पहले हिंदू लड़कों को मुस्लिम बनाते, फिर उनसे हिंदू लड़कियों को अपनी जाल में फंसाकर लव जिहाद के लिए उकसाते। इस रैकेट का पता तब चला जब गाजियाबाद के खोड़ा थाने में 25 साल की एक लड़की का पिता पहुंचा। उन्होंने बताया कि उनकी बेटी पिछले कुछ समय से अजीबो व्यवहार कर रही है, उसकी गतिविधि बेहद संदिग्ध लग रही है। वह घर के अंदर हिजाब पहनना शुरू कर चुकी है, घर में नमाज पढ़ रही है, यहां तक कि घर के लोगों से इस्लाम अपनाने को कहती है। शिकायत मिलते ही गाजियाबाद पुलिस ने जांच शुरू कर दी। पुलिस ने जब लड़की के मोबाइल की जांच की तो पता चला कि लड़की ने 6 अप्रैल को राहुल उर्फ राहिल से निकाह कर लिया था। वो नोएडा के कॉल सेंटर में काम करती थी, राहिल भी वहीं काम करता था। पूछताछ में परिवार वालों ने पुलिस को यह बताया कि लड़के ने शुरू में बेटी को अपना नाम राहुल अग्रवाल बताया था। इसके बाद पुलिस ने खोड़ा थाने में FIR दर्ज की और राहुल को गिरफ्तार कर लिया। उसने पूछताछ में बताया कि साल 2017 में उसने मोहम्मद अब्दुल्ला उर्फ सौरभ खुराना से मिलने के बाद इस्लाम धर्म अपनाया था। अब्दुल्ला ने अलीगढ़ से बीडीएस की पढ़ाई की थी। इसके साथ ही देवबंद से आलिम की तालीम भी ले रहा था। पुलिस ने अब्दुल्ला को गिरफ्तार कर लिया। उसने बताया कि साल 2014 में उसने अलीगढ़ में पढ़ने के दौरान इस्लाम कबूला था। इसके बाद उसने दूसरे छात्रों को टारगेट करना शुरू किया। उन्हें इस्लाम की अच्छाइयां और उन्हें धर्म की कमियां गिनाना शुरू कर दिया। उसे राहुल को धर्म परिवर्तन कराकर राहिल बना दिया। उसे अन्य लड़के और लड़कियों को टारगेट करने के लिए कहा गया। अब्दुल्ला ना सिर्फ गाइड करता था बल्कि उस पर नजर भी रखता था। राहिल ने पीड़िता को अपनी जाल में फंसा लिया। उससे कहा कि इस दुनिया से बेहतर जन्नत है। यही बात पीड़िता अपने परिजनों से कहने लगी। तब जाकर उन्होंने पुलिस को इसकी सूचना दी। बता दें कि राजस्थान के भरतपुर से भी बीते दिन एक ऐसा ही हैरान कर देने वाला मामला सामने आया था, जहां एक दलित लड़की को प्रेम जाल में फंसाकर जबरन धर्म परिवर्तन किए जाने का मामला सामने आया था। पीड़िता ने मुबारक अली और उसकी अम्मी के खिलाफ 1 अप्रैल 2024 को पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई थी। शिकायत में जबरन मांस खिलाने, नमाज पढ़ने और रोजा रखने तथा हिंदू देवी देवताओं की पूजा करने से रोकने का आरोप लगाया गया था। पीड़िता के अनुसार रोजा रखने से इनकार करने पर उसकी बुरी तरह पिटाई की गई थी और 7 महीने से अपने गांव में कैद रखा गया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक घटना भरतपुर के कामा थाना क्षेत्र की थी। मुबारक अली पर आरोप था कि उसने नोएडा के यथार्थ अस्पताल में नर्सिंग का काम कर रही 20 वर्षीय लड़की से फेसबुक के माध्यम से दोस्ती की। कुछ दिनों की बातचीत के बाद उसने पीड़िता को प्यार के जाल में फंसा लिया। इसके बाद मुबारक लड़की से मिलने नोएडा आया और 1 सितंबर 2023 को उसे अपने साथ लेकर राजस्थान के सीकरी थाना क्षेत्र के गांव बेला चला आया। इसके बाद पीड़िता से निकाह किया और धर्म परिवर्तन का दबाव बनाने लगा। 10 दिनों बाद मुबारक पीड़िता को कामा थाना क्षेत्र के अपने गांव झेजपुरी ले आया। यहां मुबारक के साथ उसका पूरा परिवार पीड़िता को आयशा नाम से बुलाने लगा।
कुछ दिनों बाद आरोपित के घर वाले पीड़िता पर मांस खाने और नमाज पढ़ने का दबाव बनाने लगे, लेकिन मना करने पर पीड़िता की बेरहमी से पिटाई की गई। उसे हिंदू देवी देवताओं की पूजा करने से भी रोका गया। कथित तौर पर मुबारक के गांव के मुस्लिम सरपंच ने भी उसे रोजा रखने के लिए कहा था। इन सब के बीच पीड़िता ने किसी तरह मौका पाते ही अपने परिजनों को फोन किया और सारी बात बताई। इसके बाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए मुबारक को गिरफ्तार कर लिया। हैरानी की बात यह है कि इतने सख्त कानून होने के बावजूद लव जिहाद के मामले कम नहीं हो रहे हैं, जो कि एक गंभीर विषय है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए Capital TV uttar pradesh। नमस्कार।